नमस्कार मित्रों, अब मैं अपना नवा अध्याय प्रारंभ करने वाला हूँ। बड़ी ही सुंदर बातें भगवान ने कही हैं नवे अध्याय में। तो इसमें कहा है कि इदम तु ते गुह्यतमं प्रवक्ष्याम्यनसूयवे ज्ञान विज्ञान सहितम यद्ज्ञात्वा मोक्षसे शुभात। मतलब इदम माने इस ज्ञान को, किसे इस ज्ञानम लिखा है, इदम ज्ञानम इस ज्ञान को जो कैसा है, गुह्यतमम बड़ा ही गोपनीय है, विज्ञान के सहित है इस ज्ञान को। तो ते प्रवक्ष्यामि, मैं तुमको सुनाऊँगा। वो भी कैसे, अनसूयवे माने बिना दोष दृष्टि को रखे हुए मैं इसको सुनाऊँगा। तो फिर आगे लिखा, यद ज्ञात्वा जिसको जान करके मोक्ष से छूट जाते हैं, अशुभात सभी पापों से वह छूट जाता है, सभी दुखों से वह छूट जाता है। तो इस प्रकार से राजविद्या राजगुह्यम पवित्रमिदम उत्तमम प्रत्यक्षावगमम धार्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम। राजविद्या राजगुह्यम, इसमें राजविद्या को जो बहुत ही राजगुह्यम माने बड़ी ही गोपनीय है, ये सभी विद्याओं में बड़ी ही गोपनीय विद्या है जो, तो पवित्रम इस पवित्र इद, इदम माने इस विद्या को, उत्तमम उत्तम विद्या को, प्रत्यक्षावगमम माने प्रत्यक्षावगमम का मतलब होता है प्रत्यक्ष फल देने वाली जो धार्म्य, धर्म्य माने धर्म से, धर्म्यम माने होता है, धर्म्यम का अर्थ होता है धर्म से युक्त, और जो सुसुखम सुंदर सुख को कर तुम करने के लिए अव्ययम, ऐसी अविनाशिनी विद्या का मैं तुम्हें ऊपर लिखा है प्रवक्ष्यामि, मैं उस विद्या को तुम्हें पहले श्लोक में लिखा है प्रवक्ष्यामि, तो ऐसी विद्या को मैं ते प्रवक्ष्यामि मैं तुमको सुनाऊँगा। और इस विद्या को अश्रद्धानाः पुरुषा पुरुषा धर्मस्यास्य परन्तप अप्राप्य मां निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्तमनि। अश्रद्धाना पुरुषा, जो श्रद्धाहीन पुरुष होता है, तो धर्मस्यास्य इस धर्म की अप्राप्त, इस धर्म को अप्राप्त माने इस विद्या को प्रा, बिना प्राप्त किए, माम मेरी इस विद्या को प्राप्त किए हुए मृत्यु संसार वर्तमनी, मृत्यु संसार का मतलब जिसको मृत्यु संसार कहते हैं और वर्तमानी माने मार्ग माने भव संसार के, मृत्यु संसार के चक्र में निवर्तनते, वे घूमते रहते हैं और उसी में कभी कुछ बन के, कभी कुछ बन के आते रहते हैं। कभी कुत्ता, कभी गधा, कभी मनुष्य, कभी मनुष्यों में ब्राह्मण, कभी शूद्र, कभी चांडाल, कुछ कुछ बन के आते रहते हैं। तो इस प्रकार से मृत्यु संसार वर्तमानी इस मृत्यु संसार के मार्ग में घूमते रहते हैं। मया तत्मिदं सर्वं, मया तद्मिदं सर्वं जगत् व्यक्तमूर्तिना मत्स्थानान्, मत्स्थानि भूतानि न चाहं तेष्वस्थिता। मया ततम इदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना, यह अव्यक्त मूर्ति संसार जो है यह मुझे अव्यक्त माने निराकार जो संसार में अव्यक्त माने निराकार मूर्ति रूप से यह पूरा जगत, जैसे कि कैसे बता दें, जैसे जल से बर्फ बन के तैयार होती है, इसी प्रकार से ये सब पूरा मया माने मुझ, ततम इदम इस तत् माने इस संसारम, इदम माने जो संपूर्ण संसार, सर्व माने संपूर्ण संसार दिख रहा है, तो मत स्थाना मत स्थानी मेरे से ही प्रकट हुआ है। सर्वभूतानि सभी प्राणी, न चाहम तेष्वस्थिता, मैं ये सारा संसार मेरे से प्रकट हुआ है, ठीक है, लेकिन न चाहम तेषु अवस्थिता, मैं उनमें स्थित नहीं हूँ। संसार पूरा मुझसे बना है लेकिन मैं उनमें स्थित नहीं हूँ। अब न च मत्स्थानि भूतानि पश्य मे योग महेश्वरम भूतभृन्न च भूतस्थो ममात्मा भूत भावन। भूत भावन ये जो प्राणियों को उत्पन्न करने वाला जो मेरा यह क्या है, आत्मा, मम आत्मा भूत भावना मम आत्मा, ये जो हमारी आत्मा जो भूत भावन प्राणियों को उत्पन्न करने वाली है, तो कैसी है भूत भृत, भूतों माने प्राणियों का पालन पोषण करने वाली है, है ना। मत स्थानानि मेरे से ही उत्पन्न हुए हैं भूतानि ये सारे, और ये पश्य माने देख हे अर्जुन, ये सारा देख पूरे योगेश्वरम, ये पूरा संसार है। योगेश्वरम माने ईश्वरी शक्ति से जो प्रकट हुआ ये संसार है, तो ये मत स्थानी माने मेरे से ही प्रकट होने वाले ये सारे प्राणी हैं, लेकिन सारे प्राणी मुझसे ही प्रकट हुए हैं, किंतु ये सारे प्राणी मुझमें स्थित होने पर भी न च मत स्थानानि भूतानि पश्य में योगेश्वरम भूत भृन्न च भूतस्थो ममात्मा भूत भावन। और ये सब भूत मुझमें स्थित नहीं है, किंतु मेरी ये ऐश्वरीय योग शक्ति जो है भूतों को धारण पोषण करने वाली है, और फिर भी मैं इनमें ना होकर के भी ये हमारी योग शक्ति ही है जो कि सभी प्राणियों का पालन करती। यथाकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान, यथा आकाश स्थिता अजाग्र गया तथा सर्वाणि भूतानि तथा सर्वाणि भूतानि मत्स्थानीत्युपा उपधारय। यथा माने जिस प्रकार से आकाश से स्थिता नित्यम वायु, नित्य जो वायु है यह सभी जगह सर्वत्र को सभी जगह जा सकती है, महान है, बहुत विशाल है, बहुत ज़्यादा है, तो कहीं भी जाएगी, लेकिन रहेगी कहाँ? आकाश स्थिता, आकाश के अंदर ही रहेगी, कहीं जा नहीं सकती है। तथा सर्वाणि भूतानि, उसी प्रकार से संपूर्ण प्राणी कहीं भी जाएं, मत स्थान नीत उपधाय धारय, मेरे ही स्थान में, मेरे से ही अलग ये कहीं जा नहीं सकते हैं, ऐसा उपधारय, ऐसा जान। और ये मेरे मुझमें ही स्थित, मत स्थानीत, मेरे में ही रह सकते हैं और कहीं जा ही नहीं सकते, ऐसा उपधारय, ऐसा समझो। सर्वभूतानि कौन्तेय प्रकृतिं यान्ति मामकां कल्पक्षय पुनस्तानि कल्पादौ विसृजाम्यहं। सर्व सर्वभूतानि हे कौन्तेय, हे अर्जुन, सर्वभूतानि सभी प्राणी प्रकृति में यान्ति मामकाम, मेरी प्रकृति में यान्ति माने चले जाते, माम मामिकान माने मेरी जो प्रकृति है उसमें प्रकृति में यान्ति चले जाते। कब? कल्पक्षय, जिस समय कल्प का क्षय माने कल्प का नाश होता है, तो सारी ये सभी प्राणी जितने भी हैं सब मेरी प्रकृति में चले जाते हैं। लेकिन पुनः तानी, पुनस्तानी लिखा है, पुनः तानी, मैं पुनः माने फिर से उनको कल्पादौ, कल्प के प्रारंभ में जब अगला कल्प का प्रारंभ करता हूँ तो विसृजामि हम, मैं फिर से उनको प्रकट कर देता हूँ। प्रकृतिम स्वामवष्टभ्य विसृजामि पुनः पुनः भूतग्रामिमं कृत्स्नम अवश्यम प्रकृति वशात प्रकृतिम स्वम अवष्टभ्य, अपनी प्रकृति को मैं अंगीकार कर, अवष्टभ्य माने अपनी प्रकृति का को अंगीकार करके विसृजामि विसृजामि मैं फिर से रचता हूँ और पुनः पुनः मैं बार बार इसी प्रकार से रखता हूँ। भूत ग्राम इमम माने, भूत ग्राम माने प्राणियों का समूह है, इमम माने इस, कृत्स्नम माने पूर्ण रूप से अवश्यम। अब मतलब ये सारा भूत ग्राम इमम ये संपूर्ण भूत प्राणियों का समूह है। कृत्स्नम माने पूरी से अवश्यम, पूरी से निर्वश होता है, वो अपने वश में नहीं होता है। वह सब प्रकृतिर्वशात, प्रकृति के वश में होने के कारण ये बार बार रचे जाते हैं और फिर इनको समाप्त किया जाता है, फिर रचे जाते हैं फिर समाप्त किया जाता है। ये क्रम चलता रहता है। न च मां तानि कर्माणि निबध् निबध्नन्ति धनंजय उदासीन वद वदासीनमसक्तं तेषु कर्मसु। ये सारा कर्म करता हूँ मैं तो न च माम तानि कर्माणि, वे कर्म न माम मुझको निबध्नाति निबध्नन्ति, वे कर्म मुझको बाँध नहीं सकते हैं, वे कर्म हमें बाँध नहीं सकते। हे धनंजय, उदासीन मैं उदासीन वत आसीनम, उदासीन की तरह मैं रहने वाला हूँ और असक्तम इसमें हमारी कोई आसक्ति नहीं होती। तेषु कर्मसु, मेरी उन कर्मों में कोई आसक्ति नहीं होती। इतना सब करने के पश्चात भी मयाध्यक्षेण प्रकृति सूयते सचराचरम हेतुनानेन कौन्तेय जगत विपरिवर्तते। मया अध्यक्षेण प्रकृति, मेरी अध्यक्षता में प्रकृति सचराचरम सूयते। सचराचर माने संपूर्ण चराचर जगत को सूयते माने प्रकट कर देती है, सूयते माने जन्म देती है। और हेतुना अनेन हे कौन्तेय, हे अर्जुन, इस हेतु से यह जगत, हेतुना अनेन इस हेतु से, इसी कारण से, और यह यह जगत विपर विपरिवर्तते, इसी कारण से जगत हमेशा संसार चक्र जिसको हम कह सकते हैं, ये घूमता रहता है। जन्म लेना, जवान होना, बुढ़ापा आना, फिर मरना, फिर जन्म लेना, फिर जवान होना, फिर बुढ़ापा, ये संसार चक्र चलता ही रहता है। अवजान अव अवजानन्ति मां मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितम।
परम भावम अजानन्तो मम भूत महेश्वरम अवजानन्ति माम मूढ़ मानुषिन तनुमाश्रिता। जो मूढ़ लोग होता, मूढ़ा माने मूढ़ लोग होते हैं तो हमारी मानुषी माने मनुष्य की ये जो देह, तनुम आश्रिता, मनुष्य की देह का जो आश्रय लेता हूँ तो अजानंती वे नहीं जान पाते हैं कि ये साधारण पुरुष हैं या ये परमात्मा हैं तो वे हमारे भाव को नहीं जानते हैं। इस परम भावम अजानंता, इस परम भाव को न जानते हुए मम भूत महेश्वरम की मैं सभी प्राणियों में का महा ईश्वर माने सबसे बड़ा ही मैं ईश्वर हूँ, ऐसी बात को अजानंती, इसी बात को मूढ़ा अजानंती, मैं सभी प्राणियों में मतलब ये है, अजानंती का मतलब ये है कि भगवान कह रहे हैं कि मैं सब, सभी संसार को रचने वाला हूँ, लेकिन मैं आता हूँ भक्तों को दर्शन देने और दुष्टों का नाश करने, और मैं मनुष्य शरीर धारण करने के पश्चात भी मैं मनुष्यों जैसा हमारा कुछ नहीं है, मैं बहुत अलग हूँ मनुष्यों से। ऐसी बात को मूढ़ा माम अजानंती, मूढ़ लोग मुझे इस प्रकार से जानते हैं, जबकि मैं भूत मैं भूत महेश्वर प्रा, सभी प्राणियों का महा ईश्वर हूँ। अब आगे आया है, मोघाशा मोघ कर्माणो मोघ ज्ञाना विचेतसः राक्षसी मासुरीं चैव प्रकृतिं मोहिनी श्रुता। अमोघ आशा, मोघ आशा, मोघ कहते हैं व्यर्थ, अमोघ माने जो मतलब व्यर्थ ना हो, और मोघ कहते हैं व्यर्थ के, मोघ मोघ आशा व्यर्थ की आशाएँ, और मोघ कर्माण व्यर्थ की कामनाएँ, मोघ ज्ञाना व्यर्थ का ज्ञान, विचेतसा इससे जो मोहित होता है व्यक्ति, वो राक्षसी आसुरीम चैव, वो राक्षसी और आसुरी क्या प्रकृतिम, प्रकृति के से मोहिनी आश्रिता, ऐसी राक्षसी और आसुरी प्रकृति की मोहिनी से आश्रिता वह घिरा रहता है और वो व्यर्थ की कामनाएँ करता रहता है, बिना मतलब के आशा, बिना मतलब के कर्म और बिना मतलब का वो ज्ञान इकट्ठे करता रहता है। वो कब करता है? जब वो आसुरी और राक्षसी प्रकृति की मोहिनी से मोहित रहता है। महात्मनस्तु मां पार्थ दैवीं प्रकृतिमाश्रिता भजन्त्यनन् भजन्त्यनन्यमनसो ज्ञात्वा भूतदिमव्ययम्। अब वहाँ पर जो होते हैं, जो अनजानी अज्ञानी लोग होते हैं, बिना मतलब व्यर्थ की आशाएँ करने वाला होता है, तो वो जो होता है, व्यर्थ की आशाएँ करने वाला जो होता है तो उसको तो ये बता दिया कि वो राक्षसी माया से मोहित रहता है, लेकिन यहाँ पर जो होता है, महात्मनः तु माम पार्थ, हे अर्जुन, दैवीं प्रकृति आश्रिता दैवीय प्रकृति से आश्रित हुआ जो महात्मा होता है तो माम मुझको भजंत्या, वह मेरा भजन करता है। अनन्य मनसा, अनन्य भाव से वह मेरा भजन करता है। ज्ञात्वा जान करके क्या? भूतादिम अव्ययम, मुझको भूत आदि माने समस्त प्राणियों का मैं उत्पन्न और पालन करने वाला हूँ, ऐसा वह ज्ञात्वा जान करके माम भजंती, मेरा भजन करता है। अब इसके बाद है सततम कीर्तयन्तो माम यत यतन्तश्च दृढ़व्रताः। नमस्यन्तश्च मां भक्त्या नित्ययुक्ता उपासते। सततम कीर्तयन्तः मां यत यतन यतन्तश्च दृढ़व्रता दृढ़व्रता वे जो महात्मा लोग होते हैं, सततम माने निरंतर कीर्तयंता कीर्तन करते रहते हैं। और यतयंत वो हमेशा प्रयत्न करे, करते रहते हैं। नमस्यंता मुझको प्रेम पूर्वक भक्त्या माने भक्ति पूर्वक नमस, नमस्यंता नमस्कार भी करते हैं रहते नित्य युक्ता और निरंतर मुझमें लगे रहते हैं। इस प्रकार से ते दृढ़ व्रता वे दृढ़ व्रत वाले जो योगी लोग हैं, सततम माम उपासते निरंतर मेरा उपासन माने भजन पूजन किया करते हैं, मेरे, मेरा ही, मेरी ही उपासना किया करते हैं। ज्ञान यज्ञेन चाप्यन्ये यजन्तो मामुपासते एकत्वेन पृथक् पृथक्त्वेन बहुधा विश्वतो मुखम। आगे लिखा है कि चापि अन्य कुछ और लोग होते हैं भजन करने वाले, वो कैसे? ज्ञान यज्ञेन, ज्ञान यज्ञ के द्वारा और ज्ञान यज्ञ कैसे? एकत्वेन एक, एकाग्रमन से पृथक्वेन किसी और को भगवान ना मानते हुए सबको माने पृथक्वेन माने कुछ अलग तरीके से कुछ लोग ऐसे भक्ति पूर्वक नमस्कार करते, कुछ पृथक्वेन माने अलग होकर के ज्ञान यज्ञ ज्ञान यज्ञ के द्वारा यजंता पूजन करते हुए माम उपासते, मेरी उपासना करते हैं। जो हमें, मैं कैसा हूँ? मैं हूँ विश्वतो मुखम, जो संपूर्ण विश्व का विराट रूप जिनके अंग अंग में, में विराट रूप परमात्मा में जो पूरा संसार एक एक अंग में उनके लगा है। इस प्रकार से वे हमारा भजन करते रहते हैं। आधा पाठ बाकी करूँगा, ये यहाँ तक रहा।